नमस्कार व्यूअर्स, Purnima शो में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर Purnima की ज़िंदगी में एक बहुत ही बड़ा तूफान आने वाला है। फिलहाल के लिए यहां पर Purnima और सिद्धार्थ के दो बच्चे होते हैं, तो यहाँ पर एक लड़का और लड़की होते हैं, जहाँ पर अब जैसे ही घर नहीं पहुंच रहा होता है सिद्धार्थ, तो Purnima तो काफ़ी ज़्यादा घबराई हुई होती है, सोच रही होती है कहीं कुछ गलत तो नहीं हो गया। लेकिन यहाँ पर दरोगा जी को आ जाता है बहुत ज़्यादा गुस्सा, सोच रहा होता है कि सिद्धार्थ Purnima को धोखा दे रहा है, उसे वो नहीं जानता है कि सिद्धार्थ का हो चुका है एक्सीडेंट। तो सिद्धार्थ होता है हॉस्पिटल के अंदर। तो यहाँ पर अब सिद्धार्थ देने वाला Purnima को बहुत बड़ा धोखा है, क्योंकि फिलहाल के लिए तो वो यहाँ पर वत्सला को नहीं अपनाना चाहता था, उसे शादी नहीं करना चाहता था, लेकिन अब वत्सला कर देती है सिद्धार्थ को मजबूर, जहाँ पर अब वो शायद उसके साथ शादी भी कर लेगा, क्योंकि अब यहाँ पर जैसे Purnima आ जाती है सिद्धार्थ के पास, तो यहाँ पर अब बोल देती है Purnima वत्सला जिसे तुम भगवान मानती हो उसकी करो पूजा। तो यहाँ पर वो सिद्धार्थ की पूजा करने लग जाती है। Purnima बोल देती है कि ये क्या कर रही हो, ये तो मेरा पति है, ये तो मेरे लिए भगवान है। तो यहाँ पर वत्सला बोल देती है जितने ये तुम्हारे लिए भगवान है, जितने तुम्हारे पति है, उतना ही मेरा हक भी है सिद्धार्थ पर, क्योंकि हम दोनों की हो चुकी है शादी। तो क्या अब सिद्धार्थ दे चुका है Purnima को धोखा, क्या सिद्धार्थ लेकर आएगा घर के अंदर वत्सला को अपनी पत्नी बनाकर, क्या यहाँ पर छोड़ देगा Purnima का साथ, या फिर अब की बार वत्सला ने खेल दिया सिद्धार्थ के साथ कोई बड़ा खेल किया, सिद्धार्थ को किया ये सब कुछ करने के लिए मजबूर, जहां पर अब वत्सला सिद्धार्थ की पत्नी बनकर जल्द घर लौटते हुए नजर आएगी।